सर्दियों में तो गर्मा गर्म हलवा सबको बहुत ही पसंद आता है, चाहे वो मूंग दाल का हो या बेसन का हो या गाजर का, बहुत ही अच्छा लगता है। और इस टाइम तो बाज़ार में अच्छा अच्छा गाजर भी मिल रहा है, तो इसलिए आज हम गाजर का हलवा बनाएंगे। तो नमस्ते, मैं हूं नंदना और आपका स्वागत है my homely lovely cooking में। तो आइए देखते हैं। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन गाजर ले लिया, अच्छे से धो के सब करके रखे। अब एक एक करके लेके उसका ऊपर वाला जो पोर्शन है और नीचे वाला जो पोर्शन है उसको निकल के इसका जो छिलका है उसको छुड़ा लेंगे पहले। तो एक ही तरीक़ा से बाकी गाजर को भी हम छील लेंगे। तो गाजर छीलना तो हो गया है, अब एक एक करके गाजर को ग्रेटर से ग्रेट करना है। तो ग्रेट करने के बाद अब इस गाजर को फ्राई करेंगे। आप फ्राई करने के लिए पैन में डालें टू टीस्पून देसी घी। घी जब थोड़ा गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रखते हुए अब गाजर को कुछ देर तक फ्राई करना है, जब तक इससे अच्छा खुशबू ना निकल आता है। तो देखिए कुछ देर चलाने के बाद गाजर का जो कलर है थोड़ा चेंज हो गया है और उससे अच्छा खुशबू भी आने लगा। अब इसको ठंडा करना है, तो ठंडा करने के लिए एक प्लेट में कुछ देर के लिए रखेंगे ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। जब गाजर थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसको पीसना है। तो पीसने के लिए एक ग्राइंडर जार में जो गाजर रखे थे उसको डालें। अब इसमें डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप दूध डाले। अब इसको पीसेंगे तो पीसना हो गया है। अब कढ़ाई में डालें वन टीस्पून घी। घी के साथ मिलाएं एक कप सूजी। ये गाजर का हलवा में सूजी मिलाने से खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो सूजी जब फ्राई हो गया है उससे अच्छा खुशबू आने लगा, तब पीसी हुई जो गाजर रखे थे उसको डालें। अब सूजी के साथ गाजर को अच्छे से मिलाना है। जब सूजी के साथ गाजर अच्छे से मिल जाए तब डालेंगे एक कप चीनी। आप यहाँ चीनी कम ज़्यादा कर सकते हो। अब डालें एक कप पानी। अब अच्छे से मिलाएंगे। जब पानी पूरी तरह से सूख जाए तब ऊपर से डालें वन टीस्पून घी। घी डालने के बाद यहाँ मिलाएंगे हाफ कप खीर। मैंने पहले से ही खीर बना के रखे थे, खीर में चीनी नहीं डाले थे। अब खीर के साथ सूजी गाजर को अच्छे से मिलाए और हाफ कप चीनी डाले। अब अच्छे से मिलाना है। जब पूरी तरह से सारे चीज़ अच्छे से मिल जाए तो बस गाजर का हलवा बनके तैयार हो ही गया है। बहुत ही सुंदर फ्लेवर आ रहा है इस टाइम। ये हलवा को और भी टेस्टी करने के लिए वन टेबलस्पून घी में डाले वन टेबलस्पून के करीब बादाम और वन टेबलस्पून किशमिश, थोड़ा सा फ्राई करके जैसे ही अच्छा फ्लेवर आए हलवा के ऊपर मिलाना है।
मिलाने के बाद अब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस सूजी गाजर का हलवा बन के तैयार हो ही गया है। और ठंड के मौसम में तो गर्मा गर्म हलवा बहुत अच्छा लगता है खाने में और टेस्टी भी होता है खाने में। तो दोस्तों आप भी बनाइए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना। बाय।